Hello students, I am Mili Yadav and welcome to my YouTube channel Knowledge etude maths. Guys please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिल सके। हम सॉल्व करने जा रहे हैं RS Aggarwal new edition class 10th maths chapter 1 real numbers exercise -1A का क्वेश्चन नंबर फोर्थ। इस क्वेश्चन में बोला है using Euclid's division algorithm find the HCF of 612 and 1314 and इसी टाइप से आपको यहाँ पे तीन पार्ट्स में सॉल्व करने हैं। तो सबसे पहला वाला पार्ट है आपको इसमें एच सी एफ फाइंड करना है। तो हम सबसे पहले पार्ट को लेते हैं, जैसा कि इसमें दिया हुआ है 612 एंड 1314, इसका एच सी एफ फाइंड करना है यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम से। तो हम सबसे पहले लेमा लिख लेते हैं, बाय यूजिंग यूक्लिड्स डिवीजन लेमा। तो यूक्लिड्स डिवीजन लेमा के according a is equal to B Q plus R होता है, जहाँ पर जो आपका रिमाइंडर है वो ज़ीरो के इक्वल या उससे बड़ा होगा लेकिन बी से लेस होगा। यहाँ पर ए का मतलब क्या होता है, ए मीन्स होता है डिविडेंड, डी मीन्स होता है डिविजर एंड क्यू मीन्स होता है क्वोशेंट और आर मीन्स होता है रिमाइंडर। तो अब यहाँ पर आपको क्या करना है, इसी की हेल्प से, इसकी हेल्प से ये सॉल्व करना है। तो यानी यहाँ पर आपको इसे डिवाइड करना पड़ेगा। तो डिवाइड करने में सबसे पहला रूल होता है हमारा, स्टेप वन होता है कि हमें इसमें ए और बी फाइंड करना होता है। तो ये आप तरीका जान लीजिए, हमेशा जो बड़ी वैल्यू होती है वही ए होती है। यानी यहाँ पर ए जो है वो 1314 है और जो बी है वो 612 है। यहाँ पर एक, अ, इसका एक, अ, कंडीशन होता है कि A is greater than B होना चाहिए। Therefore 1314 is greater than 612। तो यूज़ करते हैं, तो सबसे पहले डिवीज़न करते हैं हम लोग यहाँ पर। तो यहाँ पर जो होगा हमारा डिविडेंड इज इक्वल टू इस फॉर्मेट में होना चाहिए। तो सबसे पहला 612 है, इसे डिवाइड करेंगे 1314 से। तो ये जो है हमारा यहाँ पर टू टाइम्स हो सकता है क्योंकि 13 है, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो टू टाइम्स लेके जाते हैं इसे, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, माइनस करेंगे four minus four zero, carry लेंगे इसमें इलेवन माइनस टू नाइन, फिर यहाँ पर टू माइनस टू ज़ीरो हो जाएगा, वन माइनस वन ज़ीरो हो जाएगा। आपका रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया। तो जब तक रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आ जाता है तब तक हमें यहाँ पर इस सीरीज़ को सॉल्व करते जाना है और इसी सीरीज़ को हम एल्गोरिदम बोलते हैं क्योंकि इस क्वेश्चन में आपको एल्गोरिदम लगाना है। लेमा होता है स्टेटमेंट जिसकी हेल्प से आप और स्टेटमेंट्स प्रूव करेंगे। तो यहाँ पर इस स्टेटमेंट की हेल्प से ये आप यहाँ पर इस सीरीज़ को सॉल्व करेंगे और सीरीज़ को एल्गोरिदम कहते हैं। देन अगेन यहाँ पर क्या लिखेंगे आप, here R is not equal to zero, R means यहाँ पर नाइन्टी है, ninety that is ninety is not equal to zero, therefore, therefore अब हम यहाँ पर ये फॉर्मेट लिख लेते हैं, one three one four is equal to six hundred twelve into two plus ninety, क्योंकि ये आपका रूल होता है, आप अगर यूक्लिड्स डिवीज़न लेमा यूज़ कर रहे हैं तो रिमाइंडर, रिमाइंडर आपका नाइन्टी आ रहा है, और अगर रिमाइंडर आपका नाइन्टी है, जीरो नहीं है, तो फिर आपको क्या करे, करना पड़ेगा, अगेन यहाँ पर आपको यूज़ करना पड़ेगा यूजिंग, uh, यूक्लिड्स डिवीज़न लेमा। तो फिर से यूज़ करेंगे तो फिर से आपका ए क्या हो जाएगा, अब आपका जो ए होता है ये आप समझ लीजिए एक बार, जो रिमाइंडर होता है उसे अब हम बी बना लेते हैं और जो हमारा यहाँ पर डिविज़र था उसे हम ए बना लेते हैं। तो यहाँ पर ए की वैल्यू हो गई सिक्स हंड्रेड ट्वेल्व और बी की हो गई नाइन्टी। तो हमेशा यहाँ पर ए बी, अ, बी जो होता है ए से लेस होगा, यानी six hundred twelve is greater than ninety होगा। तो फिर आपको यहाँ अगेन डिवाइड करना है, तो चलिए अगेन डिवाइड करते हैं नाइन्टी को, यहाँ सिक्स हंड्रेड ट्वेल्व को नाइन्टी से। तो ये हम डिवाइड करेंगे तो ये हमारा पॉसिबल हो सकता है, इसे हम टू टाइम्स लेके, अ, सिक्स, सिक्स टाइम्स लेके जाते हैं। सिक्स टाइम्स लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा हमारा ज़ीरो से सिक्स का मल्टीप्लाई होगा ज़ीरो और नाइन सिक्स या फिफ्टी फोर। फिर उसके बाद माइनस करेंगे तो टू माइनस ज़ीरो टू और कैरी लेंगे यहाँ पर तो इलेवन माइनस फोर यहाँ पर हो जाएगा सेवेंटी टू। अभी भी रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया है तो पहले हम लिख लेते हैं therefore six hundred twelve is equal to ninety into six plus seventy two. अभी भी रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया। फिर से हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो हम यहाँ पे अगेन क्या करेंगे, अ, इसको डिवाइड करेंगे। यहाँ लिखेंगे here R is not equal to zero, that is seventy two is not equal to zero. तो फिर से हमारा अब ए क्या हो जाएगा, नाइन्टी हो जाएगा और बी क्या हो जाएगा हमारा सेवेंटी टू हो जाएगा। तो फिर से डिवाइड करते हैं इसको नाइन्टी से, तो ये वन टाइम्स लेके जाते हैं, माइनस करेंगे इसको eight, uh, ten minus two eight हो गया, एट माइनस सेवन एटीन हो गया। अभी भी रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया है तो देयरफॉर पहले हम इस फॉर्मेट को लिख लेते हैं, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. तो ninety is equal to seventy two into one plus eighteen. फिर से हम यहाँ लिखेंगे here R is not equal to zero, that is eighteen is not equal to zero. तो हम अगेन यहाँ पर क्या करेंगे, यूजिंग यूक्लिड्स डिवीज़न लेमा। तो ए कितना हो गया हमारा, ए सेवेंटी टू हो गया और बी कितना हो गया, एटीन हो गया। तो फिर से हम यहाँ पर डिवाइड कर लेते हैं, तो एटीन है, इसको डिवाइड करेंगे हम सेवेंटी टू से, तो ये हमारा जो है सेवेंटी टू के टेबल से यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। तो इसे हम ले जाएंगे यहाँ पर एटीन, फोर ज़ा सेवेंटी टू, माइनस करेंगे ज़ीरो ज़ीरो, यानी यहाँ रिमाइंडर ज़ीरो आ रहा है। चलिए रिमाइंडर जहाँ पर ज़ीरो आ गया तो अब हमको इसके आगे सॉल्व नहीं करना पड़ेगा। तो हम लिखेंगे therefore seventy two means dividend is equal to eighteen into four plus zero. अब एच सी एफ कैसे पता करेंगे? हमारा जिस डिविज़र की वजह से यहाँ रिमाइंडर ज़ीरो आया है वही होता है एच सी एफ, यानी ये जो एटीन है यही हमारा क्या होगा, एच सी एफ होगा। Therefore H C F of six hundred twelve and one thousand three hundred fourteen is equal to eighteen. तो इसका एच सी एफ क्या होगा, एटीन होगा एंड यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो अब हम लोग पार्ट सेकेंड सॉल्व करते हैं। पार्ट सेकेंड है one thousand two hundred sixty and seven thousand three hundred forty four, इनका हमें एच सी एफ फाइंड करना है यूक्लिड्स डिवीज़न एल्गोरिदम का यूज़ करके, यानी ये सीरीज़ का यूज़ करके। तो हम चलिए सबसे पहले इसमें स्टेप लगाते हैं, ए और बी को फाइंड करते हैं। तो पहला स्टेप तो हमें यहाँ पर ये लिखना पड़ेगा, तो हम यहाँ लिखेंगे by using Euclid's division lemma. तो A is equal to B Q plus R, जहाँ रिमाइंडर जो है वो ज़ीरो से बड़ा या उसके इक्वल हो सकता है लेकिन बी से लेस होता है। फिर हम यहाँ पर यही फॉर्मेट लिखेंगे, A is equal to B Q plus R में क्या होता है, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. तो हम यहाँ लिखेंगे divisor into quotient plus remainder. Step one होता है आपका, इसमें ए और बी फाइंड करना है। देन हम यहाँ पर फाइंड करते हैं जो कि ए होना चाहिए यहाँ पर greater than B, means A क्या है यहाँ पर जो बड़ी होगी वही वैल्यू होगी। तो ये हो गया seven thousand three hundred forty four A हो गया और बी हो गया one thousand two hundred sixty. तो यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि seven thousand three hundred forty four is greater than one thousand two hundred sixty. तो चलिए डिवाइड करते हैं यहाँ पे। तो one two six zero seven thousand three hundred forty four. तो इसे हम अगर सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर इसे हम फाइव टाइम्स लेके जाते हैं क्योंकि सेवन है, यहाँ पर वन है, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका लगभग ये उसके अप्रॉक्स आ जाएगा। तो ये फाइव का ज़ीरो से होगा ज़ीरो, फाइव का सिक्स से मल्टीप्लाई होगा फाइव सिक्स थर्टी, कैरी थ्री, फिर हम मल्टीप्लाई करेंगे फाइव टू ज़ा टेन और थ्री आपका थर्टीन कैरी वन और फाइव और फाइव वन ज़ा फाइव और कैरी वन सिक्स, तो ये हो गया सिक्सटी थ्री हंड्रेड। माइनस करेंगे Zero minus four minus zero four, four minus zero four और three minus three zero, seven minus six one. अभी भी यहाँ पे रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया है। फिर से डिवाइड करते हैं। अब आपको स्टेप यहाँ से समझ तो आ ही गया होगा कि यहाँ पर जो हमारा जो रिमाइंडर होता है वो आपका बी बन जाता है और जो आपका डिविज़र होता है वो आपका ए बन जाता है, क्योंकि जो ग्रेटर होता है उसी को हम ए मानते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा वन टू सिक्स ज़ीरो। ये वन टाइम्स पॉसिबल है, यानी one zero four four. Minus कर देते हैं इसको तो कैरी लेंगे टेन माइनस फोर यानी सिक्स हो गया, फाइव माइनस फोर यानी ये वन हो गया और two minus zero means two हो गया। अभी भी रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया है। फिर से डिवाइड करेंगे वन ज़ीरो फोर फोर, तो हमारा ये जो है टू हंड्रेड सिक्सटीन है, वन ज़ीरो फोर फोर है। तो यहाँ पर अगर फोर टू ज़ा एट करेंगे तो ये फोर टाइम्स पॉसिबल हो सकता है। सिक्स फोर ज़ा twenty four carry two, four one ज़ा फोर और कैरी टू हो जाएगा आपका सिक्स, फोर टू ज़ा eight, eight hundred sixty four. अब इसे भी माइनस करेंगे, four minus four zero, carry ले लेंगे यहाँ पे, फोर्टीन माइनस सिक्स हो गया आपका एट और one ten nine minus eight करेंगे तो वन, वन एट्टी। अभी भी रिमाइंडर ज़ीरो नहीं है, फिर से डिवाइड करेंगे two hundred sixteen, two hundred sixteen है, वन टाइम्स जा सकता है, वन एट्टी माइनस करेंगे, सिक्स माइनस ज़ीरो सिक्स हो गया और इलेवन माइनस एट करेंगे तो थ्री हो जाएगा, वन माइनस वन आपका ज़ीरो हो जाएगा, थर्टी सिक्स आ रहा है। फिर से हम इसको डिवाइड करते हैं थर्टी सिक्स को वन एट्टी से, तो वन एट्टी से डिवाइड करेंगे तो अगर हम इसे फाइव टाइम्स ले जाएंगे तो यहाँ पर ज़ीरो आ जाएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और थ्री आपका एटीन हो जाएगा, यानी कि पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। तो फाइव यहाँ पर हम ले जाते हैं, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, कैरी थ्री, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और एट हो जाएगा और थ्री हो जाएगा एटीन, यानी आपका हो जाएगा ज़ीरो। तो यहाँ से रिमाइंडर हमारा ज़ीरो आ रहा है और जिस स्टेप पे रिमाइंडर ज़ीरो आता है वही हमारा क्या होता है, एच सी एफ होता है, यानी कि ये जो थर्टी सिक्स है यही हमारा क्या होगा, एच सी एफ होगा। अब इतने स्टेप्स को हम यहाँ पर इसे लिख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं seven thousand three hundred forty four है। Dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. तो यहाँ हम इसे लिख लेते हैं, यानी कि one two six zero into five plus remainder one zero four four. अब इसके बाद यहाँ हम लिखेंगे here, here r is not equal to zero, तो हम यहाँ लिखेंगे again using Euclid's division lemma, यानी फिर से यूज़ करेंगे। इसका मतलब अब क्या हो जाएगा, अब आपका जो ये डिविजर है उसे हम ले लेते हैं यहाँ पर डिविडेंड के साथ में, और जो हमारा रिमाइंडर है उसे हम ले लेते हैं क्वेश्चन के साथ में, यानी जो हमने यहाँ पे सॉल्व किया। तो one zero four four into one, और हमारे यहाँ पे प्लस कितना आ रहा था रिमाइंडर, इसमें टू हंड्रेड सिक्सटीन आ रहा था। Then again हम यहाँ पे या लिखेंगे here, here r is not equal to zero, तो Again using Euclid's division lemma, यानी यहाँ हम लिखेंगे वन ज़ीरो फोर फोर, जो कि आपका क्या हो जाएगा, ये जो डिवीज़र होता है वो आपका ए बन जाता है। और फिर हम यहाँ पर लिखेंगे one zero four four is equal to two hundred sixteen into four plus remainder कितना आया था यहाँ पे, वन एट्टी आया था। फिर से लिखेंगे यहाँ पे two hundred sixteen is equal to, अब यहाँ पर कितना है, one eighty into one plus thirty six. यहाँ पर लिख देंगे हम कि R is not equal to zero, तो again using Euclid's division lemma फिर से यूज़ किया हमने। तो यहाँ पर अब हम देखते हैं कि 180 वाला जो पोर्शन है ये जो है आपका 36 का टेबल से पूरी तरह से डिवाइड हो जा रहा है। तो हम लिखेंगे therefore 180 is equal to thirty six into five plus zero, और जहाँ पर रिमाइंडर ज़ीरो आ गया यानी वही हमारा क्या हो जाता है, उसी जगह पे जो डिवीज़र होता है वही एच सी एफ होता है। तो हम लिखेंगे therefore H C F of one thousand two hundred sixty and seven thousand three hundred forty four is equal to thirty six. तो ये हो जाएगा हमारा आंसर, इसका एच सी एफ हो जाएगा थर्टी सिक्स। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर टू। यहाँ से सॉल्व करने के बाद हमने इतना सॉल्व किया। पार्ट नंबर थर्ड है, हमें फोर थाउजेंड फिफ्टी और twelve thousand five hundred seventy six का एच सी एफ फाइंड करना है। हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें A is greater than B find करेंगे, यानी ए और बी फाइंड करेंगे। तो ए हो जाएगा हमारा twelve thousand five hundred seventy six and B हो जाएगा फोर थाउजेंड फिफ्टी। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, अब इसमें हम देख रहे हैं कि यहाँ पर ये इससे ग्रेटर है, यानी हमारा ये twelve thousand five hundred seventy six is greater than four thousand fifty. फिर हम यहाँ पे यूज़ करेंगे using Euclid's division lemma, A is equal to B Q plus R, where आपका जो रिमाइंडर है वो ज़ीरो के इक्वल या उससे बड़ा होगा, लेकिन बी से यानी डिवीज़र से छोटा होगा। ए का मतलब क्या होता है यहाँ पे आपका होता है डिविडेंड, और बी मतलब होता है डिवीज़र, और क्यू मीन्स होता है क्वेशेंट, और आर मीन्स होता है रिमाइंडर। तो ये हो गया हमारा यहाँ पर ये यूक्लिड्स डिवीज़न लेमा का फॉर्मेट। तो अब चलिए यहाँ पर डिवाइड कर लेते हैं इसको। तो हम यहाँ पर सबसे पहले डिवाइड करेंगे, तो स्टार्ट करते हैं डिवीज़न यहाँ से। तो यहाँ पर हो गया हमारा, इसे अगर हम five hundred seventy six divide करेंगे तो ये फोर थाउजेंड है और ये ट्वेल्व है, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व आता है, यानी आपका थ्री टाइम्स पॉसिबल हो सकता है। तो थ्री टू ज़ा सिक्स कर लेते हैं, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, माइनस करेंगे तो सिक्स माइनस सिक्स करेंगे ज़ीरो, सेवन माइनस ज़ीरो करेंगे सेवन, फाइव माइनस टू करेंगे तो हमारा आ जाएगा थ्री।
सॉरी फाइव माइनस टू करेंगे तो थ्री आ जाएगा and one two minus two करेंगे तो ज़ीरो और वन माइनस वन करेंगे तो ज़ीरो। सॉरी यहाँ फिफ्टीन होना चाहिए था, फिफ्टीन, यहाँ पे फिफ्टीन होगा, यानी सेवन माइनस फाइव करेंगे तो टू आ जाएगा और फाइव माइनस वन करेंगे, ये आपका वन है तो यहाँ पे फोर आएगा, यानी आपका कितना आ रहा है यहाँ पे फोर ट्वेंटी आ रहा है। तो फोर ट्वेंटी आ रहा है, अब फिर से ज़ीरो नहीं आया, यानी हमको फिर से डिवाइड करना पड़ेगा। तो अब हमारा ए क्या हो जाएगा, जो बी था वो ए बन जाएगा और जो रिमाइंडर था वो आपका बी बन जाएगा। अब इसे सॉल्व करेंगे तो ये आपका है फोर्टी, तो नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स होता है, तो नाइन टाइम्स ले जाते हैं तो ये आपका सॉल्व हो जाएगा। तो नाइन का ज़ीरो से मल्टीप्लाई होगा ज़ीरो, नाइन टू ज़ा आपका एटीन होता है, एटीन का यहाँ पे एट कैरी वन और नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स और कैरी वन ले लेंगे तो थर्टी सेवन, माइनस करेंगे इसको तो टू माइनस ज़ीरो यहाँ पे कैरी ले लेंगे तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पर सेवन और इसके बाद नाइन माइनस सेवन करेंगे तो टू। फिर से यहाँ पर रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया, यानी हमें फिर से सॉल्व करना पड़ेगा। तो अब हम यहाँ पे फोर ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे इसको तो ये हमारा जो है वन टाइम्स जाएगा, two hundred seventy two minus कर देते हैं यहाँ पे तो ये हो जाएगा टेन माइनस टू यानी एट हो जाएगा और यहाँ पर आपका फोर आ जाएगा और ये हो गया वन। फिर उसके बाद इसको अगेन डिवाइड करना पड़ेगा क्योंकि ज़ीरो नहीं आया है रिमाइंडर। तो अब हम यहाँ फिर से वन टाइम्स लेके जाएंगे तो one hundred forty eight minus करेंगे, ट्वेल्व माइनस एट यानी फोर हो गया और आपका सिक्स माइनस फोर यानी टू हो गया और टू माइनस वन वन हो गया, वन फोर ट्वेंटी फोर अभी भी रिमाइंडर ज़ीरो नहीं है। फिर से डिवाइड करेंगे वन हंड्रेड फोर्टी एट से वन टाइम्स जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर। अब इसे डिवाइड करते हैं, माइनस करेंगे यहाँ पे फोर आ जाएगा, फोर माइनस टू करेंगे ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर है आपका, ट्वेंटी फोर फिर से यहाँ पे वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर से इसको डिवाइड कर देते हैं। तो वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर से डिवाइड करेंगे तो फाइव टाइम्स लेके जाते हैं तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव टू ज़ा टेन और कैरी आपका टू ट्वेल्व हो जाएगा। माइनस करेंगे तो यहाँ पर आपका फोर आ जाएगा, तो फोर आया, अभी भी रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया। फिर से इसको ट्वेंटी फोर से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर आपका सिक्स टाइम्स जाएगा, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, रिमाइंडर ज़ीरो आ गया, यानी यहाँ पर जो हमारा फोर है this is our H C F, यही हमारा आंसर होगा। अब इसे हम लोग भी स्टेप्स में लिख लेते हैं। लिखेंगे सबसे पहले देयरफॉर आपका यहाँ पे twelve thousand five hundred seventy six means dividend is equal to divisor यानी four zero five two into quotient means three और रिमाइंडर आपका आया फोर हंड्रेड ट्वेंटी। फिर से हमारा यहाँ पर है here, here R is not equal to zero, तो हमारा अगेन यहाँ पर क्या हो जाएगा, again by Euclid's division lemma. तो फिर से करेंगे यहाँ पे, यानी हमारा अब ये जो है ए बन जाएगा तो four thousand fifty two is equal to अब ये बी हो जाएगा यानी four twenty into quotient nine plus remainder two hundred seventy two. Here, here four twenty is not equal to zero means remainder is not equal to zero, तो again By Euclid's division lemma. तो यानी हम यहाँ फिर से यूज़ करेंगे तो four twenty is equal four twenty is equal to two hundred seventy two into one plus remainder one hundred forty eight. Therefore again by 148 is not equal to 0, तो बाय यूक्लिड्स डिवीजन लेमा, तो फिर से यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, 148 इज इक्वल टू, अब इसे हम divide, sorry two hundred seventy two, two hundred seventy two is equal to one forty eight into one plus यहाँ पर कितना आया था हमारा, रिमाइंडर आया था 124। तो हम यहाँ लिखेंगे 124 is not equal to 0। तो फिर से हम यहाँ पे क्या करेंगे, यूक्लिड्स डिवीज़न लेमा यूज़ करेंगे। तो फिर से यूज़ करेंगे तो यानी हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, one hundred forty eight is equal to one hundred twenty four into one plus remainder कितना आया था, 24 आया था। फिर से यहाँ पे है 24 is not equal to 0, तो बाई यूक्लिड्स डिवीज़न लेमा, तो फिर से हमने यहाँ पे लगा दिया। अब इसमें हम लिखेंगे 124 is equal to one hundred twenty four is equal to twenty four into five plus remainder आया था 4। फिर से यहाँ पर देख रहे हैं कि रिमाइंडर जो 4 है वो is not equal to 0, तो फिर से again by Euclid's division lemma, यानी यहाँ पर हो जाएगा 24 इज इक्वल टू कितना आया था यहाँ पे, 4 इंटू सिक्स प्लस 0, यानी यहाँ पर जो है ये हमारा रिमाइंडर 0 हो रहा है। तो हम लिखेंगे here R is equal to 0, तो इसका मतलब यहाँ पर हो जाएगा therefore H C F of one, four thousand fifty two and twelve thousand five hundred seventy six is equal to 4। तो ये हो जाएगा हमारा आंसर। तो ये था, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इस तरह से हमने ये क्वेश्चन नंबर थर्ड, अ, जो है फोर्थ का सॉल्यूशन कर लिया है। वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching.